Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रही हूं आंवले के फायदों के बारे में। इसके अलावा आंवला किस तरीके से अगर आप खाते हैं तो आपको उसके और भी ज्यादा फायदे मिलेंगे। आंवला प्राकृतिक गुणों का भंडार है, जी हाँ, जिसकी वजह से हमारे शरीर में बहुत सारी बीमारियों को यह जड़ से खत्म करता है। इसीलिए हमारी आयुर्वेद की किताब अष्टांग हृदय में भी इसका बहुत ज्यादा वर्णन किया गया है। यह बीमारियों को ठीक करता है और स्पेशली हार्ट के लिए तो बहुत अच्छा है। इसमें क्या-क्या खास बात है? 100 ग्राम आंवले में 58 कैलोरी, कार्बोहाइड्रेट 13 ग्राम और फैट तो बहुत कम होती है 0.1 और फाइबर बहुत ज्यादा होता है 3.8 ग्राम। और सबसे फायदे वाली चीज होती है वो है इसका Vitamin C. अगर आप 100 ग्राम आंवला खा लेते हैं तो आप 7 से 8 दिनों का Vitamin C एक ही दिन में अपने अंदर पूरा कर सकते हैं। नहीं तो आप रोज का रोज लेना चाहते हैं तो आप 10 से 15 ग्राम आंवला रोज खाइए। आपको एक खास बात और बता दूं कि Vitamin C को जब आप गर्म कर देते हैं तो इसका Vitamin C खत्म हो जाता है, लेकिन आंवले की खास बात यह है कि अगर इसको गर्म भी कर दिया जाए तो इसके विटामिन्स और मिनरल्स खत्म नहीं होते। दोस्तों, आंवला शरीर की 80 प्रकार की बीमारियों को दूर करने की ताकत रखता है। Vitamin C एक बहुत ही बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट भी है जो हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, जो कि आंवले में बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। आंवले के अंदर पेक्टिन और फ्लेवेनाइट होता है जो हमारे कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करता है। आप कोलेस्ट्रॉल के लिए बहुत मेडिसिन, ये बहुत आयुर्वेदिक तरीके अपनाते होंगे, लेकिन अगर आप रोज का रोज 10 से 15 ग्राम आंवला खा लेते हैं तो हमारे शरीर में बनने वाला बैड कोलेस्ट्रॉल बॉडी से बाहर हो जाएगा। इसके अलावा ये हमारे ब्लड प्रेशर को नॉर्मल करता है। अर्थराइटिस वालों के लिए भी रोजाना आंवला खाना बहुत फायदेमंद है। आंवला खाने से खून पतला होता है। इसके अलावा ये नसों की ब्लॉकेज को खोलता है। नसों की ब्लॉकेज में जो परत जम जाती है उसको ये सॉफ्ट करने का काम करता है। तो अब मैं आपको ये बता देती हूँ कि आपने आंवले का सेवन किस तरीके से करना है। वैसे तो सबसे ज्यादा फायदेमंद है अगर आप रोजाना 2 से 3 चम्मच आंवले के जूस का सेवन करें। आप गर्मियों में या फिर उन सीजन में क्या करें जब ये आंवला नहीं मिलता तो आप इसका पाउडर फॉर्म में यूज कर सकते हैं। पाउडर ले सकते हैं 1 चम्मच रोजाना। इसके अलावा आप अचार बनाकर रख सकते हैं, लेकिन अचार बिना तेल का होना चाहिए। इसके अलावा आप मुरब्बा ले सकते हैं आंवले का, या फिर आप च्यवनप्राश का इस्तेमाल भी बहुत आराम से कर सकते हैं।
तो ये वीडियो यहीं तक थी। अगर आपके कोई भी सवाल हो तो आप ज़रूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। और अगर आपके कोई ऐसे सवाल है जो आप मुझे कमेंट नहीं कर सकते तो आप मुझे मेल कीजिए। मेरी मेल आईडी है Divya Dhawan health tips at the rate Gmail dot com. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपका लाइक मुझे मोटिवेट करता है।
और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, always be happy. Thank you for watching my video. Okay bye.